राजस्थान में चुनावी सरगर्मी अपने चरम पर है। कांग्रेस हो या बीजेपी, दोनों ही पार्टियों के लिए राजस्थान नाक का सवाल बन गया है। दोनों पार्टी किसी भी कीमत पर राजस्थान छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। गहलोत सरकार ने प्रदेश में नए जिले बनाए तो मोदी सरकार राजस्थान में मरु प्रदेश बनाने का मास्टर स्ट्रोक खेल सकती है। इसकी चर्चाएं तेज हो गई हैं। संसद के नए सत्र के साथ ही देश में तीन नए राज्यों के गठन पर मोहर लग सकती है। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान देश का सबसे बड़ा राज्य है और राजस्थान के जिले बड़े हैं। एक जिले से दूसरे जिले की सीमा खासी दूर है, इसीलिए प्रदेश के विकास को लेकर हमेशा से राजस्थान में नया प्रदेश बनाने की मांग उठती रही है। गहलोत सरकार ने राजस्थान में नए जिले बनाए तो अब नए राज्य की आस भी जाग गई है। पश्चिमी राजस्थान के बेहतर विकास के लिए नए जिलों की मांग लंबे समय से उठ रही है। ऐसे में केंद्र सरकार के विशेष सत्र के साथ ही देश में नए राज्य बनने की चर्चा होने लगी है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मरु प्रदेश के बारे में पहले बोल चुके हैं। तो प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि ये विशेष सत्र ऐतिहासिक और खास होगा। ऐसे में दावा किया जा रहा है कि जल्द ही अयोध्या, मुंबई और मरु प्रदेश के गठन को लेकर सरकार बड़ा फैसला ले सकती है। अगर मरु प्रदेश बनता है तो इसमें राजस्थान के करीबन 20 जिलों को शामिल किया जाएगा। 20 जिलों में श्रीगंगानगर, अनूपगढ़, हनुमानगढ़, बीकानेर, चुरू, झुंझुनू, डीडवाना, कुचामन, नीमकाथाना, नागौर, फलोदी, जैसलमेर, जोधपुर, जोधपुर ग्रामीण, बाड़मेर, बालोतरा, जालौर, सांचौर और सिरोही को शामिल करने की मांग उठ रही है। देश का चौदह दशमलव छह पांच प्रतिशत खनिज उत्पाद इसी क्षेत्र से होता है। देश की 27 प्रतिशत तेल और गैस की आपूर्ति भी इसी क्षेत्र से की जाती है। जनसंख्या की बात करें तो इस क्षेत्र में दो करोड़ पचासी लाख से ज्यादा लोग रहते हैं, जबकि क्षेत्र की साक्षरता तिरसठ फीसदी से ज्यादा है। मरु प्रदेश की मांग राजस्थान में नई नई है। सालों पहले जब राजस्थान का गठन हुआ तो उस समय से मरु प्रदेश की मांग उठ रही है। उस समय जोधपुर और बीकानेर स्टेट ने अलग से मरु प्रदेश बनाने की मांग रखी थी। इसका समर्थन तत्कालीन जोधपुर महाराज ने भी किया था। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर की सुरक्षा का हवाला देते हुए इस मांग को उस वक्त खारिज कर दिया गया था। लेकिन साल 2000 में अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने जब देश में तीन नए राज्य बनाए तो उस वक्त भी तत्कालीन उपराष्ट्रपति भैरव सिंह शेखावत ने पत्र लिखकर मरु प्रदेश की मांग उठाई थी। सोशल मीडिया पर मरु प्रदेश ट्रेंड कर रहा है, सब तरफ इसकी बात होने लगी है। तो मोदी सरकार भी राजस्थान में मास्टर स्ट्रोक खेल सकती है। अगर राजस्थान में नया प्रदेश बनेगा तो राजनीति का स्वरूप ही बदल जाएगा। ऐसे में देखना होगा कि संसद के विशेष सत्र में क्या मोदी सरकार देश में नए राज्यों के गठन पर फैसला ले पाती है।
दोस्तों, pratahkal live में हम राजस्थान की हर छोटी बड़ी खबरें आपके सामने लाते हैं और अब आप भी हमारे इस मिशन में भागीदार बन सकते हैं। आप अपने इलाके की ज़रूरी खबरों को Pratahkal social media at the rate Gmail dot com पर भेज सकते हैं और खबरें पसंद आने पर हम उन खबरों को आपके नाम के साथ पब्लिश करेंगे। और हाँ, एक ज़रूरी बात, हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें।